हाई फ्रेंट्स आप लोग कैसे हैं आपका अपना चैनल साहिल एजूकेशन पॉइंट में आपका स्वागत है आज हम लोग बात करें मितले इन्वर्सिटी का बीए पार्ट थार्ड जिसका सब्जेक्ट है पुल्टिकल साइंस ऑनर्स पेपर सेवेंट दोस्तों चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन का बटन दबाते हैं जिससे कि जो भी वीडियो आपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके चले दोस्तों लोग सुरू करते हैं इसका जो पहला कोश्चन होगा जो अब्जेक्टिव होगा दस ह और उसका एंसर आपको देना बहुत ही अनिवार्ज है अब उसका सब्जेक्टिव जो कोश्चन है जिसका पहला कोश्चन है पलेटो के आदर से राज्य की आउधारना का परिछन कीजिए पलेटो के आदर से राज्य की आउधारना का परिछन कीजिए दूसरा कोश्चन है पलेटों के साम्यवाद के सिधान्त का आलोचनात्मक परिक्षन कीजिए तीसरा कोशन है दास्ता पर अरस्तु के विचारों की विवेचना करें दास्ता पर अरस्तु के विचारों की विवेचना करें चौथा कोश्चन है पलेटों के नियाय सिधान्त की विवेचना करें चौथा कोश्चन है और अस्तु के करांती सिधान्त का परिक्षन करें पांचवा कोश्चन है रूसों के समाजिक समझावता सिधान्त की विवेचना करें छठा कोश्चन है कार्ल मार्क्स के द्वन्दात्मक भातिक वाद के सिधान्त का परिक्षन करें साथवा कोश्चन है और अस्तु के दास्ता सिधान्त का मुल्यांकन कीजिए और अस्तु के दास्ता सिधान्त का मुल्यांकन कीजिए नो नमबर का कोश्चन है मैं किया वेली के मानो स्वभाव संबंधी विचार का वर्णन करें दास्तु कोश्चन है लोक को उधारबाद का जनक कियों कहा जाता है एगारा नमबर का कोश्चन होप्स और लोक के समाजिक समझाता सिधान्त में क्या अंतर है बरहुआ कोश्चन है रूसों के समान एक्षा सिधान्त की भी बेचना करें दोस्तों यह था आपका इंपोर्टन कोश्चन दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन का बटन दबा दें जैसे के जो भी वीडियो आपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके अब हम लोग अगले वीडियो मिलते हैं तब तक लिजा ही जय भारत